नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BlogTuber की एक और नई वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं क्रिप्टो करेंसी के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता ही है, आजकल की हॉट टॉपिक है क्रिप्टो करेंसी। क्रिप्टो करेंसी अगर आपने नहीं सुना तो बिटकॉइन का नाम आपने जरूर सुना होगा। और बिटकॉइन का नाम आते ही हमारे जहन में सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि हम कहाँ से इसमें इन्वेस्ट करें या फिर हम कहाँ से बिटकॉइन को खरीदें या फिर कोई और क्रिप्टो करेंसी हम कहाँ से खरीदें। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि क्रिप्टो करेंसी खरीदने के लिए कौन सा ऐप या कौन सी वेबसाइट आपके लिए बेस्ट रहेगी जहां से आप क्रिप्टो करेंसी बाय सेल कर सकते हैं, यानी आप अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज मैं जिस ऐप की बात करने वाला हूं उस ऐप का नाम है wazirx और उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप वहां से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि डाउनलोड करने के बाद में आपको क्या प्रोसेस करना होगा अपने क्रिप्टो ट्रेडिंग शुरू करने के लिए। तो सबसे पहले मैंने जो लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए। मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है, तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऐप ओपन किया है, कुछ ऐसा आपको दिखेगा। अभी यहाँ पर मैंने साइन अप नहीं किया है, तो सबसे पहले यहाँ से आ जाते हैं और साइन अप कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ईमेल आईडी आपको अपनी डालनी होगी, उसके बाद पासवर्ड को बनाना पड़ेगा और यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड, ये तीन ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देंगे। और यहाँ पर एक referral code का भी ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। Referral code मैं अपना डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से आप चाहें तो referral code डाल सकते हैं या फिर आप किसी दोस्त का भी referral code यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से मैं इसको फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीनों ऑप्शन फिल कर दिया है और अब साइन अप ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। तो यहाँ पर एक कैप्चा वेरीफाई करने के लिए आएगा, इसको आप वेरीफाई कर दीजिएगा और यहाँ पर साइन अप हो चुका है। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक मेल आएगा, मेल को आपको वेरीफाई करना होगा, तो यहाँ पर जाके मेल को वेरीफाई कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने वेरीफाई कर दिया है। अब ऐप में आके इसको चेक करते हैं। इसके बाद में अपना यहाँ पर सिक्योरिटी आप सेट कर सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा कि मोबाइल एसएमएस या फिर ऑथेंटिकेटर ऐप से आप अपनी सिक्योरिटी यहाँ पर सेट कर दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर एक डमी अकाउंट बना रहा हूँ, इसीलिए मैं अभी इसको नन किए दे रहा हूँ। इसको नन करने के बाद में ओके कर देते हैं। कंट्री सिलेक्ट करेंगे इंडिया। तो यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर पैसे ऐड करने के लिए आप यहाँ पर फंड ऑप्शन में जाएंगे। फंड ऑप्शन में जाने के बाद में यहाँ पर आपको आईएनआर ऑप्शन दिखेगा, तो इस पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर डिपॉजिट ऑप्शन में जाएंगे। डिपॉजिट ऑप्शन में जाने के बाद में यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे, जैसे कि आप यहाँ पर इंस्टेंट डिपॉजिट कर सकते हैं, ये I M P S, R T G S या फिर नेफ्ट के थ्रू आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके लिए जो आपको फी लगेगी वो लगेगी फाइव पॉइंट नाइन रुपीज पर ट्रांजैक्शन, यानी आप सौ रुपए ऐड करेंगे तब भी यहाँ पर पाँच रुपए नब्बे पैसे लगेंगे, और अगर आप इसमें हजार रुपए ऐड करेंगे तब भी पाँच रुपए नब्बे पैसे लगेंगे। तो जितना आपको ऐड करना हो एक ही बार में आप ऐड कर दीजिएगा, बार बार ऐड करने से आप ही का लॉस है। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पर यूपीआई का यहाँ पर दिखेगा, तो यूपीआई में भी आप मिनिमम आपको हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करनी पड़ेंगी। और जो तीसरा ऑप्शन है यहाँ पर यूपीआई का, तो अभी ये टेम्परेरी अनअवेलेबल है। जैसे कि मुझे अगर यूपीआई से करना है तो यहाँ पर अमाउंट एंटर करेंगे, जैसे कि मुझे अगर थाउजेंड रुपीज़ ऐड करने हैं तो यहाँ से एंटर करने के बाद में कंटिन्यू का ऑप्शन करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद में आपको यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी डालनी है और उस यूपीआई आईडी पर रिक्वेस्ट चली जाएगी और जिस भी ऐप से आप चाहें उस ऐप से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो ये हो गई पेमेंट की बात। अब आते हैं कि कैसे मुझे कौन सी कॉइन खरीदनी है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आईएनआर में बहुत सारी कॉइन्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी, जो भी आप खरीदना चाहें। यहाँ पर बिटकॉइन है, DogeCoin है, उसके अलावा आप यहाँ पर इथेरियम मिल जाएगी और रिपल मिल जाएगी। उसके अलावा कई सारी नई कॉइन्स भी इसमें ऐड होती रहती हैं, आप वहां से जाके इजी मनी बना सकते हैं। जैसे कि मुझे अगर बिटकॉइन लेनी है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा बाई और सेल का। तो यहाँ पर आप लोएस्ट प्राइस जो भी होगी वो प्राइस सेट कर दीजिएगा और जो भी अमाउंट चाहते हैं, जैसे कि मुझे zero point zero zero one bitcoin चाहिए, आप अमाउंट यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, इस हिसाब से यहाँ पर बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ पर परचेस करने के लिए आप यहाँ पर बाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बाई ऑप्शन के बाद में यहाँ पर आपको कंफर्म करने का एक ऑप्शन दिखाई देगा कि आप यहाँ पर स्लाइड करेंगे तो कंफर्म हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने डिटेल देख सकते हैं और खरीदने के लिए इसको जैसे आप स्लाइड करेंगे ये आपके वॉलेट में ऐड हो जाएगा। अब सेल करने के लिए यहाँ पर बाई और सेल ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। सेल करने के लिए आप यहाँ पर सेल के ऑप्शन में जाएंगे और जो हाईएस्ट प्राइस है उसको सेट कर देंगे, या फिर आप यहाँ पर सेट भी कर सकते हैं कि इतने प्राइस पे जाने के बाद में मेरा सेल हो जाए। जैसे कि मैं अगर सेट करना चाहूँ कि ये 30 लाख पे पहुंच के सेल हो जाए तो यहाँ पर 30 लाख मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद में आप यहाँ पर सेल का ऑप्शन दबा के इसको सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको एक ऑप्शन और मिलेगा, यहाँ पर लिमिट आपको दिखाई दे रही होगी और जैसे ही आप लिमिट पे क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको नीचे स्टॉप लिमिट दिखाई देगी। स्टॉप लिमिट ये होती है कि जैसे कि आप कोई क्रिप्टो बाई कर रहे हैं और आपको पता नहीं कि वो डाउन जाएगी या फिर अप जाएगी, वैसे प्रेडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल काम है। आप इसके लिए स्टॉप लिमिट लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर 28 पे लिया, 28 लाख पे ले लिया है। अब मुझे 26 लाख से ज्यादा का नुकसान नहीं चाहिए, मतलब 26 लाख पे पहुंच के जाए उसके बाद में हो सकता है कि वो और ज्यादा गिरती चली जाए, तो मैंने 26 लाख पर यहाँ पर लगा दिया है। इसके बाद में आपको यहाँ पर लिमिट प्राइस सेट करनी होगी जो कि स्टॉप लिमिट से जस्ट नीचे होगी, यानी 26 लाख पहुंचने के बाद में जैसे ही 26 लाख के नीचे जाएगा आपका यहाँ पर ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। यहाँ पर अगर twenty five nine nine triple nine यहाँ पर अगर मैं सेट कर दूं, यानी 26 लाख के जैसे ही नीचे जाएगा यहाँ पर ये बिटकॉइन सेल हो जाएगी। ये स्टॉप लिमिट इसलिए लगाते हैं कि ज़्यादा लॉस ना हो। बाकी अगर आप खुद से ट्रेडिंग करना चाहें या फिर होल्ड करना चाहें तो स्टॉप लिमिट हटा सकते हैं और अपने हिसाब से भी इसको सेट कर सकते हैं। तो ये बाई और सेल करने का ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप माई ऑर्डर्स में जाके जो भी ऑर्डर आपका लगा है, यानी कब सेल करना है कब बाई करना है, अगर आपने ऑटो बाई या फिर ऑटो सेल लगा रखा है तो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा आपको हिस्ट्री में जितने भी आपने बाई और सेल कर रखे हैं वो आपको यहाँ पर दिखाता रहेगा। इसके अलावा आप ट्रेड में जाएंगे किसी भी क्रिप्टो के, तो लोग क्या कर रहे हैं इसके बारे में आपको पता लगता रहेगा कि जैसे कि यहाँ पर जो आपको ग्रीन में दिखाई दे रहा है इसका मतलब लोग खरीद रहे हैं और जो रेड में दिख रहा है इसका मतलब लोग बेच रहे हैं। इसके अलावा आप चार्ट भी देख सकते हैं इसमें। तो wazirx के हेल्प से आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट करके इजी मनी बना सकते हैं। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जितना ही इसमें पैसे बढ़ने के चांसेस है उतने ही ज्यादा लॉस के भी चांसेस है। बस क्रिप्टो ट्रेडिंग जो है ये पेशेंस का गेम है, आपको पेशेंस रखना होगा। हो सकता है आपने किसी कॉइन में इन्वेस्ट किया और वो तुरंत डाउन चली जाए, तो आपको पेशेंस बनाए रखना है, ये नहीं कि आप पैनिक में आके उसको तुरंत ही सेल कर दें तो आपको लॉस डेफिनेटली होगा। आप वेट कीजिए, तुरंत ना सही हो सकता है दूसरे दिन, तीसरे दिन या फिर एक हफ्ते बाद वो क्रिप्टो जरूर ऊपर जाएगी, तो आपको तब तक होल्ड करके रखना है। और अगर आप पैनिक करके तुरंत आपने सेल कर दिया तो हो सकता है अगले एक घंटे के अंदर ही वो क्रिप्टो ज़्यादा ऊपर चली जाए और आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाए। तो छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना है। और सबसे बड़ी बात, आपको मस्क भाई साहब यानी एलोन मस्क भाई साहब को <laughs> फॉलो करना है Twitter पे और उनका सारे नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि उनके एक एक ट्वीट के बाद में क्रिप्टो मार्केट में बहुत ही ज़्यादा उछाल आ जाता है। तो बिल्कुल ये एकदम मस्ट है कि आप उनको फॉलो कर लीजिए और उनके एक एक ट्वीट पे नज़र बनाए रखिए, हो सकता है आपकी किस्मत कब खुल जाए। और बाकी और कुछ भी जानकारी चाहिए हो आप कमेंट सेक्शन में हमको बता सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।